हे गाइस, देखो एक ऐसी कंपनी है जिसमें कभी-कभी 80% तक का गिरावट देखने को मिलता है, 80%, जो कि बहुत बड़ी चीज़ है, है कि नहीं है? तो क्या होता है कि जनरली जब किसी स्टॉक्स में गिरावट होता है, या आज के रेट में भी अगर आप देखोगे निफ्टी हाई पे है, है कि नहीं, तो थोड़ा बहुत गिरावट होता है तो लोग बोलना स्टार्ट कर देते हैं कि अभी Market और करेक्ट होगा और गिरेगा, अभी तो मतलब बहुत अभी Market क्रैश होने वाला, ये वो ऐसा वैसा ऐसा ऐसा, वो कुछ बहुत कुछ बोलने दे बोलेंगे वो लोग आपको, ठीक है। देखो मैं आपको इतना ही बोलना चाहूँगा, जो होना है वो हो के ही रहेगा, कोई रोक पाएगा क्या? नहीं, नहीं कोई रोक पाएगा क्या? नहीं, नहीं रोक पाएगा। लेकिन क्या बाजार गिरेगा तो क्या सब लोग बाजार से भाग जाएंगे? नहीं। अगर आप ग्रा-, ग्राउंड के अंदर हो तो ही आप या तो फिर हारोगे या तो फिर जीतोगे। ग्राउंड के बाहर हो तो भाई आपको कोई मतलब ही नहीं है, है कि नहीं है? कोई मतलब ही नहीं है। तो ये चीज़ों को समझा करो। यहाँ पर एक ऐसी कंपनी है जो 80% गिर चुका था, और एक बार दो बार नहीं कई बार गिर चुका था, और आज के डेट में मतलब जो प्रॉफिट निकाल के दिया है ना, मतलब मैं आपको बता देना चाहूँगा, इंडिया में जितने बड़े-बड़े जो फाइनेंशियल एडवाइज़र हैं या बड़े-बड़े जो क्रेडिट रेटिंग कंपनी है, सब लोग ऐसी कंपनी के बारे में केवल अच्छा ही बोलेंगे, केवल अच्छा ही बोलेंगे और तारीफ़ करेंगे, क्योंकि जो अच्छी चीज़ है उसको अच्छा ही बोलेंगे। लेकिन फ़र्क बस इतना ही है, जिस दिन ये 80% गिरा था तो इसके बारे में कोई नहीं बात करेगा, और जब आज के रेट में जब ये स्टॉक मतलब काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर चुका है, आज के रेट में कंपनी के पास 20,000 करोड़ का ऑर्डर भी मिला है, 20,000 करोड़, जो कि बहुत बड़ा अमाउंट होता है। तो ये सारी चीज़ें हमें सीखनी चाहिए। अगर आपने कोई स्टॉक ख़रीदा है और आपको लगता है कि आपने अच्छा स्टॉक ख़रीदा है और अगर वो गिर रहा है तो गिरने दो, कोई दिक्कत नहीं है। Market में गिरावट एक पार्ट है, छोटा सा पार्ट है जो कि होता है। आप लंबे समय तक होल्ड कीजिए अच्छे स्टॉक को, फिर देखिए बहुत अच्छा रिटर्न निकाल के देगा। देखिए जब कंपनी स्टार्ट हुई थी तो यहाँ पर 60% तो अभी दिख रहा है, चार्ट को सेट करने में आपको दिख रहा है यहाँ पर कि 60% तक का गिरावट होगा, कुछ नहीं दिख रहा, कुछ नहीं दिख रहा, पता नहीं चल पाएगा। चार्ट को सेट करोगे तो पता चलेगा। एक्चुअली में यहाँ पर भी 70% तक का गिरावट देखने को मिला था, मिला था। तो ये पहली बार हो गया। दूसरी बार अगर हम देखते हैं तो कंपनी में कितना बड़ा गिरावट देखने को मिला, दूसरी बार देखते हैं 79। चार्ट को अच्छी तरीके से सेट कीजिएगा तो ये भी 80% से ऊपर चला जाएगा। यहाँ पर आपको पता चल रहा है कि 80% गिरावट है, 90% गिरावट है, नहीं। यहाँ पर भी देख लीजिए, यहाँ पर भी गिरावट है, यहाँ पर तो भाई कई बार गिरावट है, है कि नहीं है। लेकिन आज के रेट में स्टॉक अगर आप देखोगे तो ऑल टाइम हाई पे है और कंपनी ने बहुत बड़ा रिटर्न दे रखा है, जिस कंपनी का नाम है सीमेंस। तो इससे हमें क्या पता चलता है, गिरावट Market का एक पार्ट है जो आता और जाता रहता है, तो हमें टेंशन नहीं लेना चाहिए, हमें Market में बने रहना चाहिए। याद रखिए, बने रहोगे तो दूर तक जाओगे, और गिरावट में अगर बाज़ार छोड़ के चले जाओगे तो फिर भाई कुछ नहीं प्रॉफिट मिल पाएगा।
और कंपनी को आज के डेट में बहुत अच्छा खबर भी आया है, ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का ऑर्डर है, जो कि बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है, है कि नहीं है? मेरे हिसाब से तो बहुत बड़ी चीज़ है। और मैं खुद ज़्यादातर जब भी दुकान में जाता हूँ तो सबसे पहले मैं जब भी कोई प्रोडक्ट ख़रीदना होता है तो मैं बोलता हूँ क्या सर आपके पास सीमेंस का प्रोडक्ट है, या फिर सीमेंस नहीं है तो हैवेल्स का है तो अच्छा है, अगर नहीं है तो फिर हमें मजबूरी में दूसरा प्रोडक्ट भी लेना पड़ता है। लेकिन इनका प्रोडक्ट भी अच्छा होता है, बहुत ही अच्छा होता है और सेफ़ होता है, मजबूत होता है और लंबे समय तक टिकाऊ भी होता है। तो ये सारे ये लोग जो प्रोडक्ट बनाते हैं काफ़ी मतलब बोल सकते हैं कि ट्रस्ट बहुत ज़्यादा रहता है। कंपनी बहुत सारा प्रोडक्ट बनाती है, बहुत सारे सेक्टर के लिए कंपनी काम करती है, देख सकते हो। ये कुछ एग्जाम्पल बताए जा रहे हैं, ऊपर में देख लीजिए बहुत सारे सेक्टर हैं, नीचे में देख लीजिए यहाँ पर है कि नहीं, स्किल डेवलपमेंट और उसके साथ साथ हॉस्पिटलिटी आपको बताया जा रहा, हॉस्पिटल्स वगैरह हो जाते हैं, प्रोसेस प्लांट हो जाता है, ऑयल एंड गैस हो जाता है, पावर जनरेशन हो जाता है, एयरपोर्ट हो जाता है, रेलवे, एनर्जी ट्रांसमिशन, ये सभी चीज़ों के लिए कंपनी जो है काम करती है। तो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस में बोल सकते हैं कंपनी जो है कैपिटल गुड्स में कंपनी का काफ़ी अच्छा प्रेजेंस है। तो ये कुछ प्रोडक्ट हैं, आप चाहें तो यहाँ देख सकते हैं, थोड़ा बहुत ब्लर होगा क्योंकि पिक्चर क्लियर नहीं है। तो ये सारे कुछ प्रोडक्ट हैं जो उनके तरफ से बनाया जाता है। विंड, विंड पावर आपने सुना होगा जो सुजलॉन बनाता है, वो भी ये कंपनी बनाती है। और जहाँ तक कि एक्सपर्ट का मानना है, जो बड़े-बड़े एक्सपर्ट हैं, ट्वेंटी एनालिस्ट ने आपको रिकमेंडेशन दिया है कि ऐसे स्टॉक्स के ऊपर आप ध्यान दे सकते हैं। उन लोगों ने आपको बताया कि टोटल आठ लोगों का मानना है कि आप स्ट्रॉन्ग बाय कर सकते हो स्टॉक में, चार लोगों का मानना है कि खरीद सकते हैं, पाँच का मानना है कि होल्ड कीजिए और तीन का मानना है कि आप बेच सकते हैं। तो ये क्या है कि ये जो बड़े-बड़े रिसर्चर है वो आपको बताना चाहते हैं यहाँ पर, हालांकि कंपनी में ऐसा कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो ये क्या होता है कि भाई ये सीमेंस से हमें क्या सीखने को मिलता है, ये सीखने को मिलता है कि देखो ये कंपनी एक लाख पाँच हज़ार करोड़ की कंपनी है, लेकिन इस कंपनी के ऊपर डेट केवल दो सौ करोड़ का है, केवल दो सौ करोड़ का, और साथ में कंपनी आपको डिविडेंड भी देती है। तो इतनी बड़ी चीज़ है। तो इसीलिए बोलता हूँ कि स्टॉक में गिरावट होता है तो होने दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखो, ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। हर बार ज़रूरी नहीं है कि अगर आप वीडियो देख रहे हो या कहीं पर सुन रहे हो तो भाई हमें प्रॉफिट होना चाहिए, एक ऐसा स्टॉक मिल जाए ज़िंदगी बदल दे। कभी ऐसा भी होता है कि भाई आ, कुछ स्टॉक से, कुछ कंपनी से, कुछ केस स्टडी से आ, हमें सीखना सी, सीखने को मिलता है, समझ रहे हो ना। और जब एक बार आप सीखना स्टार्ट कर दोगे तो पैसा ऑटोमेटिक आना स्टार्ट कर देगा। जब आप सीखना बंद कर दोगे तो भाई कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो बस लंबे समय तक होल्ड करने की कोशिश करो, गिरावट Market का एक पार्ट है। बार बार इस वजह से बोलता हूँ ताकि कम से कम समझ में आ जाए और याद रहे। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।